बहुत लोग ऐसे हैं जो Grocery Store खोल चुके हैं, अच्छी जगह पे बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट भी कर चुके हैं, या बहुत लोग ऐसे हैं जो बहुत सारी कंपनियों की फ्रेंचाइजी लेके Grocery Store चला रहे हैं, जैसे कि seven heaven, grocery for you या इस तरीके की बहुत सारी फ्रेंचाइजी मॉडल जिसको लेके लोग बिजनेस कर रहे हैं आज के डेट में, क्योंकि सभी लोग अपनी दुकान को मॉडर्न तरीके से करना चाहते हैं आज के लिए Grocery Store. और Grocery Store वाले भी चाहते हैं कि ग्राहक हमारे पास आए और अपने से खुद सामान उठा के लेके जाए, जो नया प्रक्रिया जो चल रहा है। और ज्यादातर सारे बिजनेस इसी तरीके से हो रहे हैं, सिर्फ ग्रोसरी नहीं, सारे बिजनेसेस हो रहे हैं जो पहले से हो रहे हैं। हालांकि Grocery Store आज के डेट में सभी लोग, क्योंकि हर घर की पहली नीड है, इस वजह से लोग चाहते हैं फुल्ली ऑर्गेनाइज हो और कस्टमर को अट्रैक्ट करे, ठीक है। तो बहुत लोग ऐसे हैं जो ऑलरेडी Grocery Store बहुत अच्छे अच्छे से खोल चुके हैं, काफी बड़े में खोल चुके हैं, लेकिन उनका Grocery Store चल नहीं रहा है, यानी अच्छी इनकम नहीं हो रही है, उनके खर्चे बहुत ज्यादा हैं और इनकम बहुत कम है, क्योंकि बहुत लोग काम कर रहे हैं उनके Grocery Store में, बहुत इलेक्ट्रिक बिल भी बहुत ज्यादा आ रहा है, इसके अलावा और भी बहुत सारे खर्चे आ रहे हैं। अगर इनको अगर निकाल लिया जाए तो उनकी जो प्रॉफिट मार्जिन है वो ना के बराबर है, या फिर एकदम समझ लीजिए कि नुकसान हो रहा है उनको। हालांकि ये वीडियो वही लोग देखेंगे जो लोग इस कंडीशन में आज के डेट में आ चुके हैं, ठीक है। हो सकता है आपने एक साल पहले स्टार्ट किया हो, हो सकता है आपने छह महीने पहले या डेढ़ साल पहले स्टार्ट किया हो, और यह स्थिति अगर आपके पास है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, और वो लोग भी देखेंगे जो लोग Grocery Store business ओपन करने के लिए सोच रहे हैं। देखिए, जब हम ग्रोसरी बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो जब कंपनी का पूरा, जैसे एक मिनी मॉट या ग्रोसरी का मिनी मॉडल हम जब खोलते हैं तो हम बहुत ज्यादा हाई फाई में रहते हैं, ठीक है। अच्छी अच्छी कंपनी हम रख, हम लोकल ब्रांड नहीं रखेंगे, हम बहुत अच्छा चुनिंदा ब्रांड रखेंगे ताकि जो हमारे पे कस्टमर आए वो इंप्रेस हो, अरे यार यहाँ पे हल्दीराम, पार्ले, ब्रिटानिया, इस तरीके की बहुत सारी चीजें, नेस्ले वगैरह, यानी कि हर वो ब्रांड आप रखना चाहते हैं, बड़ी फाइल से लेके छोटी फाइल, क्योंकि हम जानते हैं लोकल में यार बड़ी फाइल मिलेगी नहीं, जो अच्छे कस्टमर है उनको प्रोडक्ट ही नहीं मिल पाएगा, जो अच्छे लोग हैं कमाने वाले हैं, क्योंकि आपके पास पैसा था तभी आपने Grocery Store खोला, ये चीज समझिएगा, बहुत गहराई से समझिएगा, ठीक है। और आपने अपने लेवल के हिसाब से उस स्टोर में आपने प्रोडक्ट रख दिया, हाई फाई स्टोर खोल दिया आपने, ठीक है। लेकिन अब आप स्टोर क्यों नहीं चल रहा है, क्योंकि हाई फाई जो जहां पे आपने खोला है, जो आपका लोकेशन है, वहां पे उस तरीके की वैरायटी की लोग बहुत कम है, और Grocery Store क्योंकि हर जगह है, हर मोहल्ले में है, तो बहुत ज्यादा दूर से कस्टमर आपके पास आएंगे नहीं, बहुत ज्यादा ज्यादा आएंगे एक दो तीन किलोमीटर, चार पांच किलोमीटर के अंदर के ही लोग आएंगे, उसमें भी आप ही नहीं सिर्फ हैं, पहले से बहुत सारे होलसेलर रिटेलर ऑलरेडी हर मार्केट में है, ठीक है। तो आप अब क्योंकि आपने बहुत अच्छा मॉडर्न दुकान खोला, सारा सामान आपने रख लिया, हर चीज रख दिया, वो चीज भी रख दिया जो किराना स्टोर पे नहीं मिलेगी, यानी कि बहुत सारे बर्तन, किचन के भी प्रोडक्ट आपने रख लिया, स्टेशनरी वगैरह, जनरल आइटम, किराना आइटम, बहुत सारे, ठीक है।
लेकिन कस्टमर जब आप एरिया के हिसाब से आपने उस दुकान को बनाया नहीं, क्योंकि मोटे तौर पर समझिए कि किराना स्टोर जो होता है वो वहां पे जैसे हर जगह की किराना स्टोर अलग-अलग होती है, अलग-अलग लोग होते हैं, अलग-अलग उनकी खाने पीने की कंपनी का एक पकड़ होता है, अलग-अलग ब्रांड वहां पे मजबूत होता है। जैसे कि आपके क्षेत्र में कोई अलग ब्रांड मजबूत है, जैसे मान लीजिए एक मसाला है, सपोज दैट एक मसाला है जो आपके क्षेत्र में बहुत ज्यादा बिकता है, लेकिन अगर वो मसाला वहां पे नहीं मिला और आपने बेचा एवरेस्ट या गोल्डी का मसाला बेचना है, क्योंकि वो ऑल ओवर इंडिया में बिकता है, एमडीएच बिकता है, ठीक है, गोल्डी बिकता है, एवरेस्ट बिकता है, तो आपने इन ब्रांड को रखा। हो सकता है उसको वो मसाला पसंद ना हो और वो मसाला ही नहीं मिले वहां पे। हो सकता है वो चावल जो उस रेट में खरीदता है अपने लोकल दुकान में, आपके यहाँ पैकेट का बासमती राइस या मतलब इंडिया गेट वगैरह का चावल आप रखते हैं, तो उसको वो भाएगा नहीं, तो वो फिर दोबारा आपकी दुकान पे नहीं आएगा। उसको हल्दी 10 या 20 रुपए की पैकेट चाहिए जिसमें से ज़्यादा क्वांटिटी हो, और आपने ज़्यादा ब्रांड प्रोडक्ट को रखा, जिस वजह से नहीं, उसका तालमेल नहीं बैठ पाया, जिस वजह से बहुत ही ज़्यादा कस्टमर आपसे कट जाएंगे। जो हाई फाई कस्टमर हैं जिनको वो चाहिए वो आपके यहाँ आएंगे, लेके जाएंगे, लेकिन जो सबसे ज़्यादा मेजोरिटी है जो आपके एरिया में है वो है lower middle lower middle class family, ठीक है। तो उनके बजट से आप बाहर चले जा रहे हैं, आप हैवी हैवी प्रोडक्ट रख रहे हैं, छोटा फाइल नहीं रख रहे हैं, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। खुले में वो चीनी आप पचास रुपये साठ रुपये किलो वाली रख रहे हैं, पैंतालीस रुपये पचास रुपये से ऊपर चीनी आपकी है, जो कि मार्केट में उससे दो चार रुपया सस्ते ही मिल जा रहा है, तो फिर वो आपकी दुकान पे क्यों आएगा? क्योंकि दो तीन प्रोडक्ट जो मेन मेन होता है, जैसे चाय पत्ती हो गई, चीनी हो गया, हल्दी हो गया, मसाला हो गया, चावल हो गया, दाल हो गया, तेल हो गया, रिफाइंड हो गया, इसके अलावा क्रीम पाउडर जो भी हो, ठीक है, साबुन वगैरह हो गया। तो ये सारी चीजें अगर वो लोकल जो भी आपके एरिया में बिकता हो, चाहे वो ब्रांड हो या नॉन ब्रांड हो, इससे नहीं मतलब, जो आपके लोकल एरिया में बिक रहा है वही ब्रांड आपके लिए है, क्योंकि वैसे वो सारे सामान आपके पास होने चाहिए। इसके अलावा आपको ब्रांड भी रखने हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ब्रांड नहीं रखने, ब्रांड रखने हैं, लेकिन जिस, जिसकी जितनी सेल है उसी हिसाब से आप क्वांटिटी रखना है। जैसे हल्दीराम बहुत ज्यादा नहीं बिक रहा है, थोड़ा रखो, एकदम नहीं बिक रहा है तो रखना ही बंद कर दो, जो बिक रहा है वो रखो, क्योंकि हमें जो बिक रहा है वही रखेंगे, इसी वजह से तभी आप सेल आपका बढ़ पाएगा, ठीक है। हम वो चीज ज्यादा रखते हैं जो हमको अच्छा लगता है, ठीक है, या कुछ लोगों को पसंद आता है। बाकी जो मेजोरिटी है, जो जनता है, जो ज्यादा लोग लेना चाहते हैं, उनके मन लायक आप प्रोडक्ट ही नहीं रखते, इस वजह से आप फेल हो जाते हैं। और यही कारण है कि जो फ्रेंचाइजी है, क्योंकि उनको क्या पता है आपके क्षेत्र में क्या बिकता है, आपके क्षेत्र में कौन सा मसाला बिकता है, आपके क्षेत्र में कौन सा चावल बिकता है, आपके क्षेत्र में कौन सी कंपनी की सेवई ज्यादा बिकती है, कौन सा सोया सोयाबरी बिकता है, इस तरीके की बहुत हजारों लाखों वैरायटी है, तो कौन सा बिकता है हर क्षेत्र में अलग अलग बिकता है, तो आपके क्षेत्र में कौन सा बिकता है, अगर वो चीज आप फुलफिल नहीं करेंगे तो आप फेल हो जाएंगे दोस्तों। और क्योंकि Grocery Store जब लोग खोलते हैं तो फुल ऑर्गेनाइज स्टोर होता है, जिसमें कंप्यूटर भी रहता है, एक लड़का मैनेज करता है, लड़का एक सामान देने के लिए होता है, लाइटिंग का पूरा बढ़िया खर्चा होता है, क्योंकि नॉर्मल दुकान पे जो एक हज़ार दो हज़ार बिल में हो जाएगा, आपका पाँच हज़ार दस हज़ार बिल जाएगा, ठीक है, अगर ठीक ठाक जगह पे हो, मार्केट में हो। इसके अलावा आपका बहुत सारा खर्चा ऐसा होगा जो अननेसेसरी होना ही होना है, ठीक है, अगर आपकी दुकान खुली है तो। लेकिन दुकान पे खर्चा कम होता है क्योंकि एक दो लोग रहते हैं, नॉर्मल खर्चा है, नॉर्मल इलेक्ट्रिसिटी बिल आती है तो वो तो चल जाता है, लेकिन आपका खर्चा ज़्यादा है, आपकी सेल ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो इस चीज़ को आप फुलफिल करें तब आपकी दुकान चलेगी। अगर आपका कोई सवाल रह गया हो तो कमेंट ज़रूर करें कि भाई ये चीज़ है, ये सारी चीज़ें मैं फुलफिल कर रहा हूँ फिर भी मेरी दुकान नहीं चल रही है, तो मैं भी देखूंगा भाई, रिसर्च करूंगा क्यों नहीं चल रही है, ठीक है। तो आपका क्या प्रॉब्लम है उस पर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक करिए, नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।